हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं JP POWER के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स JP POWER में आज आपको देखने को मिलेगा तो काफ़ी इंटरेस्टिंग डे था। ऐसा नहीं है कि देखिए आज एक शुरुआत में सर्किट लगा उसके बाद सर्किट पे ये टिका रहा। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग डे था, काफ़ी ज़्यादा अगर आप देखेंगे तो आज इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा फ्लक्चुएशंस आते हुए देखने को मिले। एक समय पे ये 10 परसेंट के लोअर सर्किट के करीब था तो एक समय पे 10 परसेंट के अपर सर्किट पे करीब था। बट जो भी आज इंटरेस्टिंग होता हुआ देखने को मिला, इसके मायने क्या है उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। एंड इसके रिलेटेड बहुत बड़ी खबर आ रही है जो बजट से भी रिलेटेड है और एक बड़ा धमाका होता हुआ देखने को मिल सकता है। और ये खबर आप मान के चलिए one of the best news अभी तक अगर आप देखेंगे तो आती हुई देखने को मिली है, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। एंड इसलिए कह रहा हूँ कि बीस रुपये की तरफ ये स्टॉक आपको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। बात करेंगे कल यानी थर्टीन ऑफ जैन के टारगेट्स के बारे में क्या रह सकते हैं कल के टारगेट्स। जरूर आप वीडियो को पूरा देखिएगा। एंड फ्रेंड्स आखिरी में बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक की जो देने जा रहा है वन इस टू वन का बोनस। बहुत बढ़िया खबर है ये, तो वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर यार सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स अगर आज JP POWER की बात करें तो क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा ऊपर नहीं है, दस पैसे ऊपर ही है। बट याद रखिएगा ये दस पैसे के बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज आज ये ऑलमोस्ट आपको देखने को मिलेगा टेन परसेंट के लोअर सर्किट पे जाता हुआ देखने को मिलने वाला था। बट जिस प्रकार से देखिए यहाँ पर बाइंग एक्शन मोड पे आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए यहाँ पर लोग समझ रहे हैं अब इंपॉर्टेंट क्या होता है, याद रखिएगा एक पैनिक होता है एक तो सबसे पहले जो हर बार आपको आता हुआ देखने को मिलेगा और आज आपको देखने को मिलेगा इस स्टॉक में शुरुआत में भली सर्किट लग सर्किट के आसपास स्टॉक चला गया था, बट बीच में एक ऐसा पैनिक क्रिएट हुआ था जिसमें काफ़ी ज़्यादा सेलर्स ऑन मोड आ गए थे। लेकिन उसके बाद देखिए इंपॉर्टेंट क्या है कि लोगों को पता है कि एनर्जी एज अ सेक्टर अपने आप में देखिए बहुत ज़्यादा इनकी होता हुआ देखने को मिलेगा। पावर एज अ सेक्टर अपने आप में आपको आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिलेगा। और इसी के कारण अगर आप देखेंगे तो लोगों ने लोअर लेवल्स पर बाइंग करी। आज देखिए जो वॉल्यूम आई है ना वो अनडाउटेडली मैसिव है, इतनी ज़्यादा वॉल्यूम आई है आज। तो जैसे मैंने कहा कि देखिए वॉल्यूम्स एक दिन के अंदर अगर आप देखेंगे आज जो वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है ये बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत बहुत ज़्यादा। 78 करोड़ 91 लाख 72,845 शेयर्स, 78 करोड़ की अगर आप देखेंगे तो एक दिन में आपको वॉल्यूम होती हुई देखने को मिल रही है। अठहत्तर करोड़ की वॉल्यूम एक दिन में होना यानी बहुत बड़ी बात होती है। भले अगर सेलिंग ऑर्डर्स में आप देखेंगे तो चौबीस लाख अभी भी पेंडिंग नजर आ रहे हैं। क्यों नजर आ रहे हैं? बिकॉज देखिए आज पूरा दिन ऐसा ही था। यहाँ पे देखिए उतार चढ़ाव चढ़ आपको आता हुआ देखने को मिला, जिसके कारण अगर आप देखेंगे तो आखिरी में सेलिंग ऑर्डर्स देख, देखने को मिल रहे हैं। बट बेसिकली अगर आप देखेंगे डिलीवरी तो वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास आ रही है। अब अगर अठहत्तर करोड़ लोग देखिए यहाँ पर स्टॉक के अंदर ट्रेडिंग करते हुए नजर आ रहे हैं और उसमें से सत्ताईस परसेंट लोग अपने जो क्वान्टिटी है घर लेके जा रहे हैं, इसका मतलब आप समझ के चलिए कि किस कितना ज़्यादा लोगों को इसके ऊपर विश्वास है। एंड ये इंपॉर्टेंस है। देखिए अगर आप देखेंगे तो लगातार इसके ऊपर वीडियोस बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि देखिए अभी एज अ सेक्टर जो पावर जनरेशन कंपनीज है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया करती हुई देखने को मिलेगी, वो भी हर एक एस्पेक्ट पे है, ये आप मान के चलिए। और सबसे बड़ा जो इनके लिए बूस्टअप आने वाला है वो है बजट 2022। और बजट के ऊपर ही देखिए खबर निकल के आई है, वो भी पावर जनरेशन कंपनीज के लिए। एंड आप मान के चलिए इससे बड़ी आ खबर अभी आ नहीं सकती थी। अब क्या खबर है, सबसे पहले इसके ऊपर हम नज़र डाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बजट 2022 खबर देखिए 12 जनवरी आज की है, वो भी 544 जो अभी नहीं निकल के आई है। तो देखिए क्या खबर है, इंडस्ट्री ने डिमांड किया है कि उनको इंसेंटिव मिले रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजीज़ के लिए। और यहाँ पे याद रखिएगा, हर एक कंपनी जो एनर्जी सेक्टर से रिलेट करती है वो सब लोग यहाँ पर इंसेंटिव्स के लिए बिल्कुल तैयार रहते हुए देखने को मिल रहे हैं। और इंडस्ट्री की बेसिक डिमांड है कि आपको इंसेंटिव देना चाहिए रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजीज कंपनी के लिए। तो देखिए जो चेंबर है उन्होंने प्री बजट में मेमोरेंडम यहाँ पर किया है कि एक लीडरशिप रोल में रहता हुआ देखने को मिलेगा, वो भी ग्लोबल लेवल पे जो रिन्यूएबल है और वेस्ट मैनेजमेंट कंपनीज है, इनके लिए सरकार को इंसेंटिव्स प्रोवाइड करना है। इंसेंटिव्स का मतलब ही देखिए ये एक बात होती है कि सरकार की तरफ से साफ-साफ मदद आती हुई नजर आएगी, वो भी काफ़ी बढ़िया अमाउंट आता है। और ये मैं आपको लगातार कहता हुआ देखने को मिल रहा हूँ कि budget 2022 will be the biggest supporting, अ, कह सकते हैं कि for the renewable energy, for the energy sector basically. और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एफ आई सी सी आई यानी federation of Indian chamber of commerce and industry को यहाँ पर देखिए प्रस्ताव दिया गया है कि वो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के लिए कुछ यहाँ पर इंसेंटिव टेक्नोलॉजी अडॉप्शन इंसेंटिव्स ये प्रोवाइड करते हुए नजर आए। और इससे देखिए होगा क्या, सबसे पहली बात क्या है कि देखिए हम सबका विजन सबका एक है, पूरी इंडिया का विजन एक है कि अब हमको यहाँ पर zero net carbon, zero net carbon के ऊपर जाना है। और याद रखिएगा ये आसान नहीं है जीरो नेट कार्बन के ऊपर जाना। जीरो नेट कार्बन के ऊपर जाने के लिए देखिए हर जगह से मदद आना ज़रूरी है। और अभी आप देखेंगे तो बेसिकली जो सबसे बड़ी मदद आती हुई नज़र आएगी वो यही आती हुई नज़र आएगी कि अगर चाइना को पीछे छोड़ना है तो ग्रीन डेवलप, डेवलपमेंट हमको बहुत जल्दी करना पड़ेगा, ग्रीन एनर्जी के ऊपर हमको शिफ्ट बहुत जल्दी होना पड़ेगा। एंड इसके लिए देखिए यहाँ पर चाइना जिस प्रकार से देखिए इंसेंटिव देता है इन कंपनीज़ को, सरकार से यही मांगे सारी एनर्जी सेक्टर की कंपनीज़ की कि हमको भी इंसेंटिव मिलता हुआ नजर आए। और याद रखिएगा इससे बढ़िया खबर कुछ नहीं हो सकती है अगर आपको देखने को मिलेगा लगातार। और जिस प्रकार से देखिए यहाँ पर खबर निकल के आ रही है, आप मान के चलिए सरकार ये खबर को बिल्कुल पुष्टि भी कर सकती है, because देखिए इससे होगा क्या, सबसे पहली बात तो यही है कि ये इंपॉर्टेंट है। अगर गवर्नमेंट को भी पता है कि देखिए अगर सबसे ज़्यादा आपको एयर पॉल्यूशन को कम करना है, पॉल्यूशन को कम करना है, तो आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, सिर्फ ग्रीन एनर्जी को आपको यहाँ पर प्रमोट करना पड़ेगा हर एक पॉइंट पे। और बजट से बढ़िया पॉइंट कोई हो नहीं सकता है, बजट से बढ़िया कोई माध्यम हो नहीं सकता है। तो उसके लिए मुझे लगता है कि सरकार बिल्कुल तैयार है। एंड आप मान के चलिए यहाँ पर एक बड़ा इन्वेस्टमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा, प्लस आपको इंसेंटिव मिलता हुआ नजर आएगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो डेफिनेटली आपको बतानी थी। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कल के टारगेट के बारे में।
तो फ्रेंड्स देखिए अभी जिन लेवल्स के आसपास आपको JP POWER मिल रहा है, मुझे लगता है कि देखिए आज सबसे बड़ी बात क्या है, कंसोलिडेशन होता हुआ देखने को मिला है। हाँ, कल शुरुआत भी डेफिनेटली दोस्तों इतनी पॉजिटिव होती हुई देखने को नहीं मिलेगी, बट मुझे लगता है कि एट द एंड स्टॉक मुझे वापस से लगता है सर्किट की तरफ जाता हुआ नजर आएगा, वो भी upper circuit not a lower circuit. And definitely देखिए जिस प्रकार से आज का लो बना था, जो लो बना है याद रखिएगा नौ रुपये बीस पैसे का, उससे जो रिकवरी आती हुई नजर आई, स्टॉक ऑलमोस्ट आपको यहाँ पे वापस से बढ़ता हुआ नजर आया। एंड प्लस सबसे बढ़िया बात क्या है कि प्लस में क्लोजिंग दी है। देखिए ये एक जो पूरा कह सकते हैं टाइम था आफ्टर ट्वेल्व, ये बहुत क्रूशल टाइम था और अगर यहाँ पे आज लोअर सर्किट लग जाता देन हो सकता था कि एक दो दिन लगातार लोअर सर्किट लगे, बट आज रिकवरी आती हुई नजर आई है। और ऐसा नहीं कि देखिए अकेला जेपी और गया, सारे पेनी स्टॉक्स के अंदर देखिए ऐसा होता हुआ देखने को मिला था। तो बेसिकली मुझे लगता है कि वापस से रीबाउंड आता हुआ देखने को मिल रहा है। कल जेपी और का मेरा जो टारगेट रहने वाला है वो बेसिकली इलेवन रुपीज़ का रहेगा। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि देखिए बारह से तेरह रुपये के बीच में एक बार गिरावट आ सकती है, उसके लिए तैयार रहना चाहिए। बेसिकली लगता है कि आज आ चुकी है और देखना होगा कहाँ तक चलती हुई नजर आती है। बट यहाँ पर ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है वो बहुत पॉजिटिव है एंड JP POWER यहाँ से बहुत जल्दी बहुत जल्दी देखिए बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। इसके अंदर जस्ट आपको पेशेंस के साथ होल्ड करना है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स एक ऐसी कंपनी के बारे में जो देने जा रही है वन इस टू वन का बोनस, बहुत इंपॉर्टेंट है। वन इस टू वन का देखिए बोनस कंपनी देने जा रही है। अब कंपनी का जो नाम है वो है friends ease my trip. Ease my trip ने देखिए अनाउंस किया है कि वो वन इस टू वन का बोनस देते हुए देखने को मिलेंगे। ईज माई ट्रिप आप सबको ध्यान ही होगा कि हाल ही में देखिए इस, इसका आईपीओ आपको आता हुआ नजर आया था और बढ़िया प्रदर्शन किया था। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए कंपनी ने काफ़ी बढ़िया ग्रोथ दिखाई है और इसीलिए देखिए शेयर होल्डर्स के लिए एक बहुत बढ़िया बात है कि कंपनी ने साफ साफ कह दिया है कि वो वन इस टू वन का फुली पेड अप बोनस देते हुए नजर आएंगे, जो यहाँ पे कंपनी अपने फ्री रिजर्व से यूज़ करती हुई नजर आएगी। कंपनी ने देखिए अभी तक डेट्स नहीं निकाली है, बट बेसिकली रिकॉर्ड डेट आने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कब डेट है। बट डेफिनेटली देखिए कंपनी बहुत शानदार है एंड एक लॉन्ग टर्म व्यू के लिए लगता है कि ये बहुत बढ़िया कर सकती है, तो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट के बारे में आप सोच सकते हैं। अदरवाइज देखिए यहाँ पर जो ओवरऑल मुझे लगता है बिजनेस कंपनी का है वो बहुत बढ़िया है। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही था। होप सो video बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.